केलांचल टाइम्स हर खबर पर हमारी नजर नमस्कार आप देख रहे हैं केलांचल टाइम्स और मैं हूँ आपके साथ सब नढ़ा कर रुक करते हैं बड़ी खबर की ओर इसरों ने पहला सोलर मिशन एलवन को सफलता पूर्व 11 बच के 50 मिनट पर आएज लॉंच कर दिया है जिसके बाद अब कही सारे वहां से अपडेट्स भी आने वाले हैं PSLV C57 रॉकेट से आदित्या एलवन को लॉंच किया गया PSLV आदित्या एलवन को पृत्वी की कक्षा में स्थापित कर देगा जहां से आदित्या एलवन अंत्रिक्षियान अपने लिक्विड एपोजी मोटर्स के सक्तिशाली इंजनों का उप्योग करके कई बार अपनी क पक्षा को बढ़ाएगा जो इसे आदित्या एलवन को अपने गर्तव्य तक लगभग 15 लाग किलो मीटर दूर लैंगरिज पॉइंट एक तक पहुंचाने में बड़ी भूमिका निभाएंगे यह प्रित्वी और सूर्य की बीच की दूरी का एक बटे सौवा हिस्सा है इस इस्रो ने कहा कि सूर्य धर्ति का सबसे निकटम तारा है और इसलिए अन्य की तुलना में इसका अधिक विस्तार से अधिन किया जा सकता है इस्रों ने कहा कि अकाश गंगा और अन्य अकाश गंगाओं के तारों के बारे में सूर्य के बारे में और भी बहुत कुछ सीखा जा सकता है सूर्य में कई विस्पोटक घटनाई होती है और ये सौर मंडल में भारी मात्रा में उर्जा छोड़ता है अगर ऐसी विस्पोटक और घटनाई प्रित्वी की ओर बढ़ती है तो ये प्रित्वी के निकट अंतुरिक्ष के वातवरण में कई तरह की गड़वड़ी पैदा कर सकती है इसरों ने कहा कि अंतुरिक्ष यान और संचार प्रणालिया ऐसी गड़वड़ी से खराब हो जाते हैं इसलिए इस तरह की घटनाओं की पूर्व चेतावनी मिलने से पहले से ही सुधारात्मक उपाय करने के लिए समय मिल सकता है इस बार भी इसरों के PSLV के अधिक शक्तिशाली वैरियंट XL का उप्योग किया जाता है जो आज साथ पैलोड के साथ अंतुरिक्ष यान को ले जाएगा इसी तरह के PSLV XL वैरियंट का इस्तिमाल 2008 में चंद्रियान एक मिशन और 2013 में मार्श और्बिटर मिशन में किया गया था सोलर मिशन के कुल साथ पैलोड में से अंतुरिक्ष यान पर चार सीधे सूर्य को देखेंगे चपकी 63 L1 बिंदो पर कणो और इलाके का अध्यन करेंगे